वक्त रहते कुछ लोगों के पास समझ नहीं होता है, और जब समझ आ जाता है आपको तब आपके पास वक्त नहीं रहता है। ये और इन्हीं दो चीज़ों को एक टीचर जो होता है, एजुकेटर है, उस चीज़ों को वो सम्मिलित कर देता है। मतलब आपका वक्त रहते आपको समझ ला देता है। अब आपको तय करना है, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट हैं कि जब उसको मतलब जब उनके पास एज था, टाइम था, तब उनके पास वो समझ ही नहीं था कि आखिर तैयारी कैसे करना है, ठीक है। और जब समझ आ जाता है तब उसके पास एज ख़त्म हो जाता है। और एक टीचर जो होता है दोस्तों, बस इसी चीज़ को आपको वक्त रहते आप में समझ दे देता है कि आपको कैसे क्या करना है। अगर इस चीज़ को आप ले लिए सही तरीके से तब आप आगे निकल जाए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि November महीने के टॉप फाइव वैकेंसीज के बारे में, जिसमें से ज़्यादातर जो वैकेंसी है दोस्तों वो टेंथ पास और टेन प्लस टू यानी मैट्रिक और इंटरमीडिएट लेवल के छात्रों के लिए ही है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों कि November के यानी इस महीने के जो टॉप फाइव वैकेंसीज है, जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितना ही है और इसमें आपका क्या क्वालिफिकेशंस होना चाहिए, सभी चीज़ों के बारे में जानकारी देंगे। जिन छात्रों को आवेदन करना है दोस्तों जल्द से जल्द आवेदन कर देंगे। तो चलिए एक एक करके देखते हैं और चीज़ों को बताते हैं। सबसे पहला जो दोस्तों है आप देख सकते हैं यहाँ पर विभाग, विभाग का नाम मैंने नहीं लिखा हूँ, ठीक है। तो ये विभाग है जिसमें कुल भी जो पद है दोस्तों वो सोलह सौ इकहत्तर पद है, जो कि है ये आपका M H A. M H A कहने का मतलब है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में आपका आई बी इंटेलिजेंस ब्यूरो में सिक्योरिटी असिस्टेंट, और जो वैकेंसीज है दोस्तों वो है आपका एम टी एस की वैकेंसीज है, जिसमें सोलह सौ इकहत्तर पदों की वैकेंसीज है। और इसमें योग्यता जो चाहिए वो भी देख सकते हैं यहाँ पे टेंथ पास, दसवीं पास योग्यता, सोलह सौ इकहत्तर पदों की वैकेंसी है। उम्र सीमा की बात करें, एज लिमिट, तो अठारह से सत्ताईस वर्ष के बीच आपका उम्र होना चाहिए। एग्जाम फी आप देख सकते हैं जनरल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए साढ़े चार सौ रुपया रखा गया है, और वहीं पे एस सी एस टी के लिए पचास रुपया, और फीमेल ऑल कैटेगरी यानी महिला अभ्यर्थी किसी भी कैटेगरी से हो आपको कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। और जिन दोस्तों को आवेदन करना है दोस्तों ये डेट आप याद रखिएगा और आवेदन कर दीजिएगा। देख सकते हैं आवेदन पाँच ग्यारह यानी पाँच November दो हज़ार बाईस से लेकर ये पच्चीस November दो हज़ार बाईस तक चलेगा, ठीक है। ये हो गया M H A I B में vacancy, total number of vacancy सोलह सौ इकहत्तर पदों की वैकेंसी है। नंबर दूसरा विभाग पे आते हैं। देखिए विभाग, इसमें कुल पद जो है चौबीस हजार तीन सौ उनसत्तर पदों की वैकेंसी है दोस्तों। और ये है आपका S S C S S C G D की वैकेंसी, जिसमें बड़ा वैकेंसी है दोस्तों। और ये है सारा का सारा जी डी जो आएगा वो होम मिनिस्ट्री के अंदर ही आता है। इसमें आपका I T B P, फिर हो गया बी एस एफ की वैकेंसीज है, सी आर पी एफ की वैकेंसी है, फिर सी I S F की वैकेंसी है, एस एस बी की वैकेंसी है, एन सी बी की वैकेंसीज है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो और S S F secretariat service force जो होता है, स्पेशल फोर्स, वो हो गया। ठीक है, तो इसमें कुल पद जो है दोस्तों आप देख सकते हैं चौबीस हजार तीन सौ उनसत्तर पदों की वैकेंसीज है। योग्यता इसमें भी जो मांगा गया है वो है दसवीं पास। उम्र सीमा की बात करें तो देख सकते हैं अठारह से तेईस वर्ष के युवा लोग ही इसमें आवेदन कर पाएंगे। एग्जाम फी की बात करें तो जनरल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से जो शुल्क रखा गया वो है हंड्रेड रुपीज़, सौ रुपया रखा गया। एस सी एस टी के लिए जीरो, कोई आवेदन शुल्क नहीं है और फीमेल किसी भी कैटेगरी के हो यहाँ पे कोई आवेदन शुल्क आपको नहीं लगेगा। जिन दोस्तों को आई ए वाला हो यानी विभाग M H A I B की वैकेंसी के सारा notification डिटेल्स, क्वालिफिकेशंस और सारा डिटेल्स जानना हो दोस्तों तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वीडियो का, आप वहां से भी देख सकते हैं। किसी भी वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप हर वीडियो को वहां पर जाकर क्लिक करके सारा डिटेल्स को देख सकते हैं। और देखिए एस एस सी जी डी की जो वैकेंसी का ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरुआत हो चुका है दोस्तों, ये सत्ताईस दस से चल रहा है, यानी सत्ताईस अक्टूबर से लेकर तीस November तक ये चलेगा ऑनलाइन आवेदन। ठीक है, तो ये रहा एस एस सी जी डी जिसमें बड़ा वैकेंसी चौबीस हजार तीन सौ उनसत्तर पदों की वैकेंसी है। अब जो तीसरा है दोस्तों वो है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कुल पद है तीन हजार नौ सौ बत्तीस, यानी ये जो वैकेंसी है दोस्तों ये देखिए सारा का सारा ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसीज है, यानी आप भारत के किसी भी स्टेट से हो फॉर्म भर सकते हैं, अगर क्वालिफाई करिए नौकरी लीजिए। ठीक है, तो ये है आपका हाईकोर्ट की वैकेंसी। ठीक है, ये हो गया आपका हाईकोर्ट, हाईकोर्ट की वैकेंसी जो कि आपका उत्तर प्रदेश, यू पी, इलाहाबाद है। ठीक है, तो इसमें तीन हजार नौ सौ बत्तीस पदों की वैकेंसीज है। योग्यता दसवां एट पास, माने कुछ इसमें वैकेंसीज ऐसे हैं जो आपको टेंथ पास चाहिए और कुछ वैकेंसीज एट वालों के लिए भी है। ठीक है, तो ये हो गया एक योग्यता इसका। उम्र सीमा की बात करें तो देख सकते हैं अठारह से चालीस वर्ष रखा गया है आपका एज लिमिट। और एग्जाम फी की बात करें तो जनरल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में जो शुल्क रखा गया है ये एक हज़ार रुपया रखा गया है, जो कि थोड़ा ज़्यादा है बाकी तुलनात्मक रूप से अगर देखा जाए तो। और एस सी एस टी के लिए आठ सौ रुपया रखा गया है एग्जाम फी। ठीक है, ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात करें तो ये भी ऑनलाइन एप्लीकेशन इसका शुरुआत हो चुका है, तीस नवंबर तीस अक्टूबर से ही शुरुआत हो चुका है और ये चलेगा तेरह November तक, यानी इसमें बहुत कम समय मिल रहा है दोस्तों। तीस अक्टूबर को शुरुआत हो चुका है और ये तेरह November को इसका अंतिम डेट खत्म हो जाएगा। तीन हज़ार नौ सौ बत्तीस पदों की वैकेंसी है, बड़ी वैकेंसी है दोस्तों। ठीक है, अब आते हैं विभाग, चौथा विभाग जिसमें कुल पद देख सकते हैं एक हज़ार इकसठ पदों की वैकेंसी है और ये विभाग है डी आर डी ओ। ठीक है, डी आर डी ओ की वैकेंसी है ये।
Department of research development organisations. योग्यता दसवीं और बारहवीं पास। इसमें देखिए क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है, यानी इसमें कुछ ऐसे वैकेंसीज है जो टेंथ पास वालों के लिए भी है और ट्वेल्थ पास वालों के लिए भी है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से सत्ताईस वर्ष, ठीक है। Exam fee general O B C E W S category के लिए सौ रुपया रखा गया और S C S T physical handicap के लिए जीरो, कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेगा। ये दोस्तों मैं एक शॉर्ट नोटिस बता दे रहा हूँ, जिन दोस्तों को देखना है डिटेल्स में notification बना दिया हूँ, वो वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। अब बाकी ऑनलाइन आवेदन की बात करें तो इसका ऑनलाइन आवेदन जो है वो है सात ग्यारह से शुरुआत होगा, यानी सात नवंबर दो हज़ार बाईस से शुरुआत होगा और ये चलेगा सात बारह यानी सात दिसंबर दो हज़ार बाईस तक इसका ऑनलाइन आवेदन चलेगा। और जो पांचवा वैकेंसी है दोस्तों वो बिहार में डी एल आर एस की वैकेंसी है, यानी department of land review survey की वैकेंसी, जिसमें बहुत सारे वैकेंसीज है, दस हज़ार से भी अधिक पदों की वैकेंसीज हैं। उसमें आपका आम आमीन की वैकेंसी है, क्लर्क की वैकेंसी है, कानूनगो की वैकेंसी है सी, और साथ ही योग्यता जो है दोस्तों वो आपका intermediate ten plus two diploma level की इस वैकेंसी से ज़्यादातर, ठीक है। तो उसका भी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में, यहाँ पे बोर्ड में हटा नहीं जिस वजह से मैं उसको लिख नहीं पाया, बट शॉर्ट में बता दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं दस हज़ार से अधिक वैकेंसीज है दोस्तों डी एल आर एस में, और इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन जो चल रहा है वो शुरुआत हो चुका है दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन चल रहा है। जिन दोस्तों को आवेदन कर रहा है तुरंत वो आवेदन कर दे, समय रहते। और दोस्तों इस प्रकार के और भी गवर्नमेंट जॉब से अपडेट रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thank you.